How to Stable Sa मुझे लगता है कि ये एक संगीत के स्टूडेंट के लिए सबसे महत्वपून चीज है और सबसे पहली चीज है जो जिस पर काम करना चाहिए तो मैं इसके लिए क्या करती हूँ वो मैं आपके साथ शेयर करूंगी तो सुबह उठते ही सबसे पहली चीज आप तानपुरा ओन करेंगे आइडिया ये है कि अपनी आवास को सुबह सबसे पहले सुर लगाने के लिए इस्तमाल करना है और किसी चीज के लिए नहीं अपना पिछ सेलेक्ट कीजिए तो तो पहला step है उसके साथ humming से शुरू कीजिए humming करते हुए अपने भीथर थोड़ा देखना है और अपनी sound को observe करना है कि उसका direction क्या है क्या वो सीधा जा रहा है या वो shake हो रहा है या क्या हो क्या रहा है उसके प्रती थोड़ा aware होना है और फिर उसको अपनी mind से, अपने mind से control करना है कि उसको जितना हो सके हम सीधा रखें और अगर तानपूरा ऐसे चल रहा है, ऐसा visualize करना है कि अपने sound को, आप अपनी आवास को तानपूरे के उपर इस तरह रख रहे हैं और बिल्कुल एक सीधा स्वर हमको लगाना है, उसके बाद ये जब आप इसमें जब settle हो जाएं, फिर आपको उसी स्वर पे सा लगाना है सा, और एक सांस में, जहां तक आप स्थिरता से स्वर लगा पाएं, जितने भी counts के लिए, उतना ही करना है, उसके बाद उसको ड्रॉप कर दीजिए, फिर से सांस भरिए, और फिर से सा लगाईए, और इसी प्रक्रिया को आपको दोहराना है, जब तक आप उसमें settled feel ना करे तो वो feeling बहुत ज़रूरी है, आपको अपनी feeling पे जाना है, उस पर भरोसा करना है, तो बिलकुल सीधा स्वर होना चाहिए, और ये धिरे धिरे अभ्यास से आ जाएगा